हम सभी जो अपने अमरूद में सर्दियोंकीफसल लेना चाहते हैं वो तैयारी के अंतिम दौर में होंगे। जी हाँ, आज हम अपने सर्दियोंकेअमरूद की अंतिम तैयारी कर रहे हैं। इसमें कितने भाग होंगे ये आपको बहुत ध्यान से सुनना है। पहला भाग में आपको ये कार्य करना है कि ये देखिए, मैंने पौधे से, मेरा ये जून में तीन साल का पौधा हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर दो से ढाई फीट दूर ये जगह, ये देखिए यहाँ से और यहाँ तक इसको खुदवाया, ये नाली बनाई है इसमें, और इस नाली के जो मैंने बनाई है इसमें मैं खाद डालूंगा। तो आप सबको ये तैयारी करनी है कि इसकी कैनोपी यहाँ तक थी, मैंने यहाँ तक खुदवाया और अब इसमें नाली बनवा रहा हूँ। आज ये मेरा अंतिम कार्य है। इस नाली में मैं खाद डालकर लगभग इसमें तीस किलो मैं गोबर का खाद डालूंगा, चूँकि तीन वर्ष का पौधा है, और इसमें इसकी उम्र के हिसाब से ही जो रासायनिक खाद है वो डालूंगा इस खेत में। मैं साल में इस खेत में एक बार ही रासायनिक खाद देता हूँ। उसमें डीएपी भी होगा, उसमें पोटास भी होगा, उसमें मैग्नीशियम सल्फेट भी होगा, उसमें जिंक सल्फेट भी होगा। तो आज ये हमारी अंतिम तैयारी है, जिसमें पहले भाग में हम ये रिंग बना रहे हैं। इस रिंग के बाद कि ये जो मेरा खाद का ढेर है, जहाँ पर मैंने ये तैयारी की है, मैंने आठ ट्रॉली गोबर का खाद बनाया है और ये मैंने अक्टूबर में रख दिया था। अब ये आज इसकी अंतिम कटाई होगी। इस कटाई से पहले मैं इस खाद को सबसे पहले ये घास हटाऊंगा। घास हटाकर इसमें जो मेरा कंसोर्शियम है, कम से कम चार बोतल मैं कंसोर्शियम की पानी में मिलाऊंगा, जो एनपीके कंसोर्शियम है इफको का, वो मिलाऊंगा। उसमें बैक्टीरिया हैं, जो एजिटोबैक्टर है, उसमें फॉस्फोरस सोलबलाइजिंग बैक्टीरिया है, पोटास मोबिलाइजिंग बैक्टीरिया है, वो मिलाऊंगा। उसके साथ मैं इसमें ट्राइकोडर्मा, जो मेरा एक पैकेट है, आप ये मानकर चलिए कि एक किलो ट्राइकोडर्मा, तो मेरी चूँकि ये लगभग आठ ट्रॉली हैं, इनमें मैं चार किलो ट्राइकोडर्मा और चार किलो ही इसमें पैसिलोमाइसिस और चार किलो ही बवेरिया बसियाना, ये सब मिलाकर इकट्ठे मैं सबको मिलाकर इसमें डाल दूंगा पानी में घोलकर। और जब मैं इसमें डाल दूंगा तो इसकी कटाई करवाऊंगा, वो मेरी अंतिम कटाई होगी, और फिर इसको ढक दूंगा। दस दिन बाद आज है 23 अप्रैल, तो 10 दिन बाद मैं इन थालों में वो गोबर की खाद डलवाऊंगा और जो भी मेरी बाकी खाद है वो डलवाकर इसको यहाँ से इस प्रकार बंद करवा दूंगा। इसको यहाँ से जब मैं बंद करा दूंगा इसको, तो इसमें इस मिट्टी में मैं इसको इस प्रकार रखूंगा। आप देखिए ये जो मिट्टी है ये मैं इधर नहीं डलवाऊंगा, यहाँ पर करवाऊंगा। क्योंकि खाद डलवाने के बाद पहली बार मैं इसमें फ्लड कराऊंगा। तो फ्लड करते टाइम आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो तना है इससे यहाँ तक थोड़ी ऊंचाई रहे, इस प्रकार रहे, इस प्रकार, ताकि पानी यहाँ से आगे न जाए। यहाँ से आगे अगर जानी है तो नमी जाए, पानी न जाए। किसान साथियों, ये जो ये क्षेत्र है, ये वाला, ये जो क्षेत्र है, यहाँ पर हम खाद डालेंगे तो जो जड़ें हैं, जो भोजन वाली जड़ें हैं, वो यहीं पर आएंगी, वो ढूंढती हुई यहाँ पर आएंगी और इसी एरिए में होंगी। तो इससे अंदर जो आप पानी देते हैं उसका कोई फ़ायदा नहीं है। अगर वहाँ पर पानी जाता है तो वो वेस्टेज है और वो आपकी जड़ गलन और फंगस को बढ़ावा देता है। हो सके तो आप यहाँ पर थोड़ा सा ये एक साथ रखें, इसके बाद हल्की हल्की मिट्टी रखें, थोड़ा सा ढलान भी बना सकते हैं। जो भाई रिंग पद्धति से, जो ड्रिप से काम करते हैं, तो मैं इसमें ड्रिप यहाँ पर डालूंगा। यहाँ पर जो मेरा रिंग होगा वो इतना बड़ा होगा यहाँ पर, और इसमें जो मेरे ड्रिपर होंगे, इसमें छः ड्रिपर होंगे चार लीटर पर आवर के। इसमें वो थोड़े से मैं ऊपर की तरफ और बाहर की फोर्टी फाइव डिग्री के एंगल पर लगाऊंगा, जिससे कि छः ड्रिपर से काफ़ी पानी आ जाए। पानी हमें यहाँ देना है, वहाँ नहीं देना है, ये ध्यान रखना है। अगर ये ध्यान रखेंगे तो आप देखेंगे कि आपके पानी देने के बाद दस दिन में ये इतनी आंखें दिखाई देंगी इसमें कि आप हैरान रह जाएंगे। जैसे ही आंखें दिखाई देंगी तभी आपको उन पर स्प्रे करना है, वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। तो किसान साथियों, आज ये अंतिम तैयारी है हमारी सर्दियोंकीफसल की। हर क्षेत्र के अनुसार ये तैयारी आप 25 अप्रैल से शुरू हो जाती है और हर क्षेत्र में आप इसे 5 दिन, 10 दिन, 15 मई तक आराम से कर सकते हैं। 15 मई तक करिए। 15 मई करने के बाद में जो आपको फसल मिलेगी वो नवंबर से शुरू हो सकती है। फसल जो बाद में हम पकाते हैं उसका भी एक तरीका होता है, वो भी आप थोड़ा गैप लेकर रख सकते हैं।
तो आज मैंने आपको बताया कि ये ध्यान रखें, जो ये जड़ें थी हमारी यहाँ पर, ये सब कट जानी चाहिए। ये देखिए इतनी अभी भी नमी है, मैंने इतना गहरा खुदवाया, अगर आप देखेंगे तो ये लगभग 8 से 10 इंच गहरा होगा यहाँ पर। तो यहाँ डालिए और जड़ें 4 इंच के बाद ही मिलेंगी, तो कम से कम 6 से 8 इंच गहरा ज़रूर खुदना चाहिए ये, तभी आपका पौधा ताव में आएगा। किसान साथियों, एक बात का यहाँ पर और ध्यान रखना है, 2 वर्ष से कम के पौधों में ये कार्य न करें। 2 वर्ष से कम के पौधे, जैसे मेरा ये 1.5 वर्ष के पौधे हैं, ये आपके पीछे है, ये देखिए 1.5 वर्ष का पौधा है, इन पे भी कलियां आ रही हैं, ये कलियां आ रही हैं, इनको अधिकतर को मैंने हाथ से तुड़वा दिया है। अब इसमें मैं हल्का हल्का पानी देता रहता हूँ और इनमें मैं 1 मई के बाद पानी नहीं दूंगा और 5-6 दिन के बाद ही इनमें खुदवा कर और इनको जब मैं पानी देने से पहले इनमें खुदवा कर खाद लगाऊंगा, या जब ये पानी देने के बाद खोदने की अवस्था में आ जाएंगे इनको दोबारा खाद लगाऊंगा और मैं इनकी 5 मई के आसपास ये कटिंग करूंगा। जब मैं यहाँ से कटिंग करूंगा इनकी, तो यहाँ से नए कल्ले सर्जित होंगे, उन पे मुझे सर्दियोंकीफसल मिलेगी बेकार। और ये मेरा कैनोपी का अंतिम कटिंग होगी। किसान साथियों, मैंने कोशिश की है कि खाद किस प्रकार लगाएं, पानी कहाँ पर दें और क्या अंतिम तैयारी होगी और किस प्रकार हम अपने खाद को तैयार करते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में अवश्य बताएं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।